अब यहाँ पे क्या लिखा है, examine the following functions for continuity, मतलब ये बताना है कि कहाँ पे ये कंटिन्यूअस है, ये आपको बताना है। तो जैसे पहला पार्ट है f x is equal to x minus का फाइव। अब आपको खुद ही बताना है कि कहाँ पे कंटिन्यूअस है, तो हम ले लेते हैं कोई भी नंबर, मान लेते हैं कि let k be any real number, मतलब अब देखो कोई अब हर ऐसे तो नहीं, अब तुम वन पे निकालोगे, फिर कोई कहेगा सर टू पे निकालो, फिर कोई कहेगा थ्री पे निकालो, कोई बोलेगा फोर पे निकालो, तो हम लेट कर ले रहे हैं, let k be any real number, k be any any real number, कोई भी रियल नंबर है के का, तो हम के पे निकाल ले रहे हैं, और के पे वो कंटिन्यूअस आ जाएगा तो बस कंटिन्यूअस है फिर सब पे, ठीक है। तो चलो, अगर हमें किसी भी पॉइंट पे अगर हमें चेक करना है कि वो कंटिन्यूअस है या नहीं है, वही सेम रूल, लिमिट निकालोगे, limit x tends to k, और फंक्शन क्या है, यही है हमारा x माइनस फाइव। अब x को k रख दो तो k माइनस फाइव आ गया। फिर अगर हमारा फंक्शन f(x था x माइनस फाइव, तो अगर मैं f के निकालूं तो ये भी क्या आ रहा है, k माइनस फाइव, क्या ये दोनों बराबर है? अब लास्ट में वो लिख दिया करो कि लिमिट की वैल्यू और f के की वैल्यू सेम है, मैं लिख देता हूँ शुरुआत में। तो limit x tends to k f x जो है वो एफ के के बराबर है, तो फंक्शन इज कंटिन्यूअस। तो क्या लिखोगे, function is continuous, function is continuous on all real values, on all real values, मतलब हर रियल वैल्यूज पे ये कंटिन्यूअस है। बोला था ना एग्जामिन करो कहाँ पे कंटिन्यूअस है, सब जगह कंटिन्यूअस है, ठीक है, क्लियर हो गया, समझा? तो इस तरीके से कंटिन्यूअस है क्योंकि ये एल एच एल और एफ ए के वैल्यू, सॉरी लिमिट की वैल्यू और एफ ए की वैल्यू सेम है इसलिए। अब बी पार्ट जो है, बी पार्ट में हमारे पास f(x जो है one upon x minus five और साइड में लिख रखा है x not equal to five. अब ये x not equal to five क्यों लिख रखा है, क्योंकि फाइव पुट करोगे तो फाइव माइनस फाइव क्या आ जाएगा, जीरो, डोमेन में नहीं है। और पढ़ा था ना इलेवेंथ क्लास में डोमेन, समझ रहे हो, क्योंकि फाइव पुट कर दोगे डोमेन ही में नहीं है, तो इसका मतलब आपको फाइव तो लेना ही नहीं है, क्योंकि फाइव पे तो फंक्शन ही नहीं है, किसी नंबर पे तो फंक्शन ही नहीं है। तो कोई मुझसे बोले फाइव पे क्या है, तो भाई कंटिन्यूस वैसे ही नहीं होगा, फाइव पे तो ये वैसे ही कंटिन्यूस। हम ये बोले फाइव पे तो हमारा फंक्शन ही एग्जिस्ट नहीं करता, हमें ऐसे बोलना चाहिए, नॉट कंटिन्यूस, ये सब बाद में, हमारा तो फाइव पे फंक्शन ही नहीं है, हमें तो ये बोलना है। कोई कहे सर ऐसा क्या है, तो फंक्शन भी एग्जिस्ट करता है अपने डोमेन में, ठीक है। अब समझ रहे बात को, फंक्शन हमेशा अपने डोमेन में एग्जिस्ट करता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि हर में हर फंक्शन का डोमेन रियल नंबर होता है, ऐसा नहीं है। आपने पढ़ा होगा कि अगर f(x मैंने दे दिया square root of x minus one, तो इसका कोई डोमेन पूछेगा तो आप बोलोगे इसका डोमेन है वन से इनफाइनाइट। अब कुछ लोगों को नहीं पता होगा डोमेन कैसे निकलता है, तो ऐसे याद रखो कि रूट के अंदर वाला टर्म पॉजिटिव होता है, तो पॉजिटिव कब होगा, जब वन से ज्यादा वैल्यू रखोगे या वन रखोगे। वन रखोगे तो जीरो आ जाएगा, जीरो डिफाइंड है, और वन से ज्यादा रखोगे तो भी डिफाइंड आएगा। तो हमेशा कोई भी फंक्शन का डोमेन हमेशा रियल नंबर नहीं होता है, वो हमें देखना पड़ता है कि कहाँ पे डिफाइंड है। तो ऐसे ही यहाँ पे अब हमें ये तो पता है कि फाइव हमें लेना ही नहीं है, डोमेन में ही नहीं है, तो फाइव को छोड़कर हमें देखना है कि वो कहाँ पे कंटिन्यूअस है, कहाँ पे डिसकंटिन्यूअस है। अब ये डिसकंटिन्यूअस मतलब जहाँ पे वो कंटिन्यूअस नहीं है। तो हम यहाँ पे जब नंबर लेंगे ना, let k be any real number, let k be any real number, तो एक कंडीशन लगा देंगे but not equal to five, but not equal to five, मतलब कोई भी रियल नंबर लेंगे लेकिन फाइव के इक्वल नहीं लेंगे, क्योंकि फाइव तो हमारे डोमेन में ही नहीं है। तो हम ये मान के चल रहे हैं हमारे के की वैल्यू फाइव नहीं है, ठीक है। तो बस अब हम लिमिट निकालेंगे, limit x tends to k, function तो हमारा यही है one upon x minus five, तो ये वन अपॉन के माइनस फाइव आएगा, और के की वैल्यू फाइव हमने ली नहीं है तो एडजस्ट तो करेगा ही, तो ये आंसर आ जाएगा। और फिर जब हम एफ के निकालेंगे f(x की हेल्प से, ठीक है, तो एफ के भी हमारा सेम नहीं आ जाएगा one upon k minus five, तो यानी फंक्शन जो है वो कंटिन्यूअस हो जाएगा through all real number except five, ठीक है, क्योंकि फाइव को तो हमने लिया ही नहीं है और फाइव को लेना भी नहीं था, तो फंक्शन क्या हो जाएगा, कंटिन्यूअस हो जाएगा, ठीक है। हमसे ये पूछा था कि फंक्शन कंटिन्यूअस है कि नहीं है, तो आपको सर फाइव पे फिर क्या है, फाइव पे तो डोमेन ही नहीं है, तो डोमेन में नहीं है तो हमें उस वैल्यू तो चेक ही नहीं करना है। भाई कोई नंबर जो है, अगर कोई फंक्शन पर्टिकुलर किसी नंबर पे जीरो दे दे रहा है वैल्यू, तो फाइव पे तो वो डिसकंटिन्यूअस है। वैसे भाई अगर मैं कहूँ ये कहाँ पे डिसकंटिन्यूअस होगा, क्योंकि अगर ये x माइनस फाइव की मैं बात करूँ, जहाँ पे अगर मुझसे कोई बोले one upon x minus five, अगर ये ना लिखा होता, मान लो ये x not equal to five ना कुछ लिखा ना होता, और तब मुझसे पूछता कि ये फंक्शन कहाँ कंटिन्यूअस है, तो मैं कहता ये तो सब जगह कंटिन्यूअस है, फाइव पे ये फंक्शन डिफाइन नहीं है तो फाइव पे डिसकंटिन्यूअस है, सिंपल। फाइव पे क्या है, ये डिसकंटिन्यूअस है। लेकिन फाइव पे जब मैं बोलूँगा डिसकंटिन्यूअस, ठीक है, तो वो तब बोलूँगा ना जब ये चीज नहीं दे रखी हो। लेकिन यहाँ पे तो x हमसे पहले ही बोल दिया ना कि x five नहीं लेना है तुम्हें, तब तो मैं ये बोलूँगा ना फंक्शन कंटिन्यूअस है all real values except five, five तो वैसे भी नहीं लेना था और वैसे भी नहीं है, तो ये थोड़ा सा कंट्राडिक्टरी लगता है अजीब सा, लेकिन आप ये समझो कि फंक्शन हमारा कंटिन्यूअस है, ठीक है, किसमें है, जो इसका डोमेन हमारा है, डोमेन मतलब सब कुछ है, फाइव नहीं है, समझे। तो हमारा इसका जो है फंक्शन कैसा आ जाएगा, फंक्शन बेटा हमारा इसका आ जाएगा कंटिन्यूअस। आई होप आपको ये चीज क्लियर हो रही होगी, क्योंकि यहाँ पे कई बार बच्चे कंफ्यूज जाते हैं कि सर हमें कंटिन्यूअस लिखना है कि डिसकंटिन्यूअस बताना है। डिसकंटिन्यूअस तब बताते जब ये ना लिखा होता, तो लिख देते discontinuous at x equal to five, ठीक है। तो क्लियर हो गया, तो ये कंटिन्यूअस लिखोगे क्योंकि फाइव तो वैसे भी नहीं लिया हमने, ठीक है। चलो सी पार्ट देखो, सी पार्ट में हमारे पास है सेम, सी पार्ट में ऐसा है, सी पार्ट में भी यही है। तो यहाँ पे ये f(x है और देखो माइनस फाइव पुट करने पे जीरो हो जाएगा नीचे वाला टर्म, तो हम इसमें भी लेट करेंगे जब k, let k be any real number, लेट की let k be any real number but not equal to but not equal to minus five. हम माइनस फाइव नहीं ले रहे हैं क्योंकि डोमेन में ही नहीं है, क्योंकि माइनस फाइव पे ये फंक्शन ही एग्जिस्ट नहीं कर रहा हमारा। तो अब हमारा जो मानना है वो ये है कि के पे हम निकाल रहे हैं और के के लिए हमारी माइनस फाइव नहीं है, ठीक है, समझ रहे हो। तो अब हम अगर यहाँ पे लिमिट निकालेंगे तो कितना आएगा, k square minus twenty five upon k plus five, ठीक है। सिंप्लीफाई हम कर सकते हैं यहाँ पे, तो limit x tends to k, ठीक है, तो यहाँ पे आ जाएगा k plus five, k minus five और ये k plus five, तो k plus five यहाँ पे कट जाएगा, तो यहाँ से k minus five आ गई लिमिट की वैल्यू। और जब हम फंक्शन निकालेंगे, जैसे f(x हमारा अगर x square minus twenty five upon x plus five है, तो अगर हम इधर भी एफ के निकालें तो ये भी तो सेम ही आएगा, तो ये k plus five k minus five आएगा, क्योंकि ट्वेंटी फाइव फाइव का स्क्वायर होता है ना। अच्छा, ये a plus b minus b कहाँ से लगा पता है, ट्वेंटी फाइव जो है वो फाइव का स्क्वायर होता है ना, नहीं तो कुछ लोग कंफ्यूजन कैसे लिख दिया मैंने। ट्वेंटी फाइव जो होता है वो फाइव का स्क्वायर होता है, तो a square minus b square लग गया, ठीक है। यहाँ पे भी सेम चीज लग जाएगी, तो क्या यहाँ पे भी सेम रिजल्ट आ गया, सेम है ना। इसका मतलब हमारा फंक्शन कंटिन्यूअस है। हमसे ये पूछा था ना फंक्शन कंटिन्यूअस है क्या, तो function is continuous, function is continuous. ये हमारा फंक्शन कैसा है, कंटिन्यूअस है, थ्रू आउट इट्स डोमेन। अगर पूरा स्टेटमेंट लिखना थ्रू आउट इट्स डोमेन लिख सकते हो, लेकिन हमें तो सिर्फ कंटिन्यूअस बताना है, हो गया कंटिन्यूअस। नोट कर लीजिए इसको। अब डी पार्ट देखो, डी पार्ट में हमारे पास है f x is equal to mod x minus five, ऐसा दे रखा है। अब यहाँ पे देखो कुछ नहीं लिखा है साइड में, तो अब आपको हर नंबर लेना है, मतलब तो हमने पूरा लेट के be any real number, let k be any real number, ठीक है, एनी रियल नंबर, समझ रहे हो। तो अब अगर हम लिमिट निकालें, इसमें limit x tends to k mod x के लिए यहाँ पर रख दो k माइनस फाइव, ठीक है। तो ये फाइनली पहले तो x माइनस फाइव ही लिख लो, फिर आ जाएगा ये मॉड में k माइनस फाइव। फिर अगर f(x हमारा मॉड x माइनस फाइव है तो यहाँ पे अगर हम एफ के निकालें तो ये हमारा आ जाएगा मॉड के माइनस फाइव, तो ये सेम आ रहा है, तो ये भी क्या है, कंटिन्यूस है। तो ये सारे फंक्शन कंटिन्यूस आए हैं अपने डोमेन में, ठीक है, क्लियर है। तो ये थोड़ा सा जो कंफ्यूजिंग सी पार्ट था जैसे या बी पार्ट था, सर ये फाइव पे फाइव हमने लिया ही नहीं है, तो जितना पार्ट है उसमें देखना है तो मैं कंटिन्यूस है कि नहीं है। मतलब जैसे मैं कहूँ तुमसे ऐसा फंक्शन है मेरा और यहाँ पे एक सर्कल है जो कि ब्रेकिंग पॉइंट है टू पे, तो जब मैंने फंक्शन में टू की वैल्यू ली ही नहीं है, तो अगर मुझसे कोई रिमेनिंग पूछ रहा है यहाँ पे यहाँ पे, तो वो तो मेरे लिए फंक्शन कंटिन्यूअस है ना। तो इसलिए किसी को डाउट आ रहा होगा सर फाइव पे कंटिन्यूअस नहीं है, अरे भैया फाइव पे तुमसे पूछ कौन रहा है, ठीक है, तुमसे रिमेनिंग चीज पे पूछ रहा है, तो उस पर तो कंटिन्यूअस है, इसलिए इसका आंसर कंटिन्यूअस आया सबका, ठीक है। अगर ये चीज नहीं होती तो हम बोलते डिसकंटिन्यूअस।